बारह राशियों के भी बारे में आपको विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियों की क्या स्थिति है, किसका भाग्योदय होगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, किसको उच्च पद की प्राप्ति होगी, किसको शेयर ट्रेडिंग से लाभ मिलेगा, कौन विदेश जाएगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन ग्रंथकार बनेगा, किसको राजनीति के क्षेत्र में जाना है, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए bhagyaguru कार्यक्रम। अब आइए अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि जो बारह राशियां आज क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में शहनाई बजेगी, सारी बात बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी और सावधानी क्या बरते, उपाय क्या करें। आइए शुरुआत करते हैं mesh rashi से। जो mesh rashi के जातक हैं, आज आपको अचानक धन लाभ मिलने से मन आपका प्रसन्न रहेगा और चतुर्दिक क्षेत्र से धन प्राप्ति का योग बन रहा है, देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। समय अनुकूलता लिए हुए है। आज आपको जो कर्जे ले रखे हैं उससे आपको मुक्ति मिलेगी, परेशानियां दूर होंगी, आपने समय का सदुपयोग करने की जरूरत है। माता पिता का सुख मिलेगा। रियल एस्टेट, प्रॉपर्टी, माइंस अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, अपने वाणी पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, लाल लाल चंदन भगवान सूर्यदेव को अर्पित करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपके सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान होगा, संततियों का सुख प्राप्त होगा, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, माली हालत अच्छी होगी, यात्रा दूरदेश की होगी, यात्रा मंगलकारी रहेगी, व्यापार नौकरी में लाभ मिलेगा। आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा। अगर कोई भी कोर्ट कचहरी में, न्यायालय में अगर आपका वाद विवाद चल रहा हो तो आपको विजयश्री मिलेगी। अचानक विदेश जाने का योग बनेगा। खेल के क्षेत्र से धन मिलेगा, यश मिलेगा, प्रतिष्ठा मिलेगा, आपके करियर को निर्धारित करेगा। सावधानी क्या बरतनी है, अपने समय का सदुपयोग करें। उपाय क्या करना है, सफेद वस्त्र का दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा और माँ पत्नी का सम्मान करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि छोटी छोटी बात को लेकर आप परेशान हो जाते हैं, तो विवादों से बचें, वाद विवाद से बचना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। यात्रा और मित्रों से लाभ मिलेगा। दूर देश की यात्रा हो सकती है, तीर्थाटन देशाटन होने की भी संभावना बन रही है। आज आपकी पदोन्नत होने की संभावना बन, बन रही है। नए व्यापार से लाभ मिलेगा, नौकरी में परिवर्तन बन, बन रहा है और माता पिता का सुख मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में अगर कोई भी पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। शेयर ट्रेडिंग से धन मिलेगा और परिवार में शुभ घटनाएं घटने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना, हरा वस्त्र दान करें, आपके लिए ठीक रहेगा। शुभ अंक छः, शुभ रंग है पीच कलर, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपके अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी। राजनीतिक लाभ मिलते हुए दिख रहा है। दूर देश की यात्रा होगी, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा और कई महत्वपूर्ण कार्य करेंगे जिससे धन लाभ होगा। जो कार्य पाइपलाइन में वो संपन्न होगा। विदेश जाना का योग बन रहा है। अगर कोई भी निवेश कर रहे हैं तो निवेश करना भी आपके लिए लाभप्रद रहेगा। नौकरी में अच्छा परिणाम हो सकता है। शत्रु थोड़ी चिंतित कर सकते हैं, सावधानी क्या बरतनी है। शेयर में पूंजी निवेश करने से बचें। उपाय क्या करना है? मोती और चांदी दान करना आपके लिए शुभ रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज अपने आलस्य का परित्याग करिए और आपके लिए आलस्य का परित्याग करना श्रेयस्कर रहेगा। पराक्रम से धन लाभ होगा, मान सम्मान पद पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, दूर देश की यात्रा होगी, कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है। शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। आपका इंट्यूशन बहुत तगड़ा होगा। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने। सावधानी क्या बरतनी है? किसी प्रकार का वाद विवाद से बचें। उपाय क्या करना है? लाल चंदन या लाल पुष्प अर्पित करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको सलाह मशविरा से धन लाभ मिलेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य करने की संभावना बन रही है। अगर आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। नौकरी में लाभ मिलेगा, यात्रा मंगलकारी होगी, जोखिम न उठाएं। रोग और शत्रु परास्त होंगे, कई महत्वपूर्ण समाचार मिलेगा, लाभदायक समाचार मिलेगा। सावधानी क्या बरतने, अपनी गोपनीयता बनाए रखना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना, अपने वजन के बराबर हरा चारा गाय को खिलावें। और आज चूंकि सावन का महीना चल रहा है तो क्या करें कि भांग, धतूर और एक लोटा जल भगवान भोलेनाथ को ओम नमः शिवाय करके अर्पित करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक है, जब आपका मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, नए प्रकार के व्यापार से लाभ होगा, चतुर्दिक विकास होगा। यात्रा अगर कोई नया करना चाहता है तो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। परेशानियां दूर होंगी, नए रोजगार से आपको लाभ मिलेगा। पदोन्नत होने की संभावना बन रही है, कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। दूर देश की यात्रा होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, पत्नी को नौकरी मिल सकती है। स्वास्थ्य को लेकर के आप सचेत रहें, सावधानी क्या बरतनी है, रोग और शत्रु से सचेत रहें। उपाय क्या करना है, बहन को सफेद कपड़ा दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण।
बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको अपने मेहनत से, पराक्रम से धन लाभ होगा। मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में लाभ होगा, लाभकारी सौदे प्राप्त होंगे और छात्रों के लिए समय सफलता का चल रहा है। करियर को लेकर के आपका समय काफ़ी अच्छा है। धन अर्जित करेंगे, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी और यात्रा हो सकती है। अस्थायी संपत्ति के मामलों में आज आपको लाभ मिलेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है, पत्नी को नौकरी मिलेगी, माता पिता का स्वास्थ्य अच्छा होगा, भाई बंधु के लिए एक नए तरह के कार्य होने का शुभ संकेत मिल रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, अति विश्वास करना नुकसानदेह हो सकता है। उपाय क्या करना है, हनुमान कवच का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक एक, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, अगर आप व्यापार में कोई भी पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन अगर जोखिम बड़े लेवल पर उठाते हैं तो आपको बड़ा लाभ होगा। जितना बड़ा रिस्क लेंगे उतनी बड़ी लाभ होगी। नौकरी आज में प्रमोशन मिलने की संभावना बन रही है। विरोधी आपके परास्त होंगे, मित्रों की मदद से काफ़ी आगे बढ़ेंगे। मित्र मददगार सिद्ध हो सकते हैं और आज आपको बड़ी सफलता मिलने का योग बन रहा है। शुभ कार्य होने का योग बन रहा है। संततियों का सुख प्राप्त होगा, माता पिता का सुख प्राप्त होगा। सावधानी क्या बरतनी है, नए कार्य करने से बचें। उपाय क्या करना है, गुरु माता को नवीन वस्त्र दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि तेज गति की गाड़ी नहीं चलानी है। देश विदेश की यात्रा का प्रबल योग बन रहा है। मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। यात्रा से धन लाभ होगा। अगर व्यापार में कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। सरकारी नौकरी के लिए साक्षात्कार में बुलावा आ सकता है। सरकारी नौकरी मिलने का योग बन रहा है। वाणी पर संयम बरतना आपके लिए जरूरी है। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने, माता पिता की राय को सुने और अगर कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो बड़ों की राय भी बिना न करें। सावधानी क्या बरतनी है, तेज गति से वाहन न चलावें। उपाय क्या करना है, ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा, इस मंत्र का जप करना है। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आज आपको विरोधियों से कष्ट मिल सकता है। शुभ घटनाओं के घटित होने का योग बन रहा है। परेशानियां दूर होंगी, रोग एवं शत्रु परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल होंगे, आपकी प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। यदि आप विदेश से आयात निर्यात करने की प्लान करें तो सफलता मिलेगी। खेल के क्षेत्र से आज आपको लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी, अपनी गोपनीयता बनाए रखना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, काली वस्तु का दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपका रुका हुआ कार्य संपन्न होगा। अगर आप कोई भी पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा।
भागदौड़ और संघर्ष की स्थिति बनी रहेगी। विघ्न बाधाओं के साथ कार्यों में सफलता प्राप्त होते हुए दिख रहा है। रुका हुआ धन प्राप्त होगा, माली हालत अच्छी होगी, पिता का सुख मिलेगा, पत्नी का सुख मिलेगा, दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, घर में नए मेहमान के आगमन की संभावना बन रही है। घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, शेयर और ट्रेडिंग में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। सावधानी क्या बरतनी है? अगर आज आपने कोई भी पूंजी निवेश कर रहे हैं तो उसमें बड़ों की राय में शिवराय लेके करें ताकि आपके लिए लाभप्रद हो। उपाय क्या करना है? पीली वस्तु का दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। भगवान विष्णु जी की आराधना करना आपके लिए शुभद रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है तीन। तो आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय, खूब आगे बढ़िए, प्रगति करिए, आपका चतुर्दिक विकास हो, आपके परिवार पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. तीन तारीख के जो जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है तीन। तो खासतौर से तीन, बारह, इक्कीस और तीस तारीख के जो जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है तीन। तीन नंबर बड़ा महत्वपूर्ण अंक होता है और ये गुरु की भूमिका में होता है, किसी की अधीनता स्वीकार नहीं करता और नेतृत्व करने की जबरदस्त क्षमता होती है। इस तरह के लोगों का बाह्य व्यक्तित्व बड़ा आकर्षक और प्रभावशाली होता है। ऐसे लोग अपने जीवन में काफ़ी धन पद प्रतिष्ठा अर्जित करते हैं, परिवार को आगे बढ़ाते हैं और किसी भी सम या विषम परिस्थिति में घबराते नहीं हैं। अपने को प्रूफ करने की क्षमता इनके अंदर होती है। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा है। रोग और शत्रु परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, पारिवारिक स्थिति होगी, धन धान की स्थिति मजबूत होगी, घर बनवाएंगे, गाड़ी खरीद सकते हैं। आने वाला समय होगा पूरा, ये बहुत अच्छा रहेगा। तो देखा जाए तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, प्रथम छः महीने आपके लिए काफ़ी अच्छा है। आगे बढ़ेंगे, प्रगति करेंगे, धन की स्थिति अच्छी होगी, करियर को लेकर के काफ़ी अच्छा रहेगा। जुलाई, अगस्त, सितंबर थोड़ा उतार चढ़ाव का हो सकता है, थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। पुनः आपका जो अंतिम तीन महीने हैं वो आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो उत्तरोत्तर आगे बढ़ेंगे, धन की स्थिति अच्छी होगी, राजनीतिक लाभ मिलेगा और आप प्रगतिवादी सोच के होंगे और आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्से पर कंट्रोल करना है, खान पान पर नियंत्रण करना और अपनी प्राइवेसी को मेंटेन करना है। उपाय क्या करना है? पूरे वर्ष पर्यंत आप भगवान विष्णु जी की आराधना करिए। ओम लक्ष्मी नारायणाभ्यो नमः, ओम परमात्मने नमः, इस मंत्र का जप करना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो देखा जाए तो छोटे छोटे उपाय अगर आप करते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि आज है दिन शनिवार। सनातन धर्म में शनि की बड़ी महत्ता है और कहते हैं कि सूर्य का पुत्र है शनि और शनि के नाम पर ही इस दिन का नाम शनिवार पड़ा। चूँकि नौ ग्रह नौ ग्रह हैं तो जैसे आपका सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, ठीक उसी तरीके से जो दिन होते हैं उस दिन के स्वामी होते हैं। तो आज के दिन का स्वामी है शनि। शनि का नाम लेते ही लोग घबरा जाते हैं, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी स्थिति खराब है, आप परेशान हैं, आपकी माली हालत ठीक नहीं हो रही है, तो आप शनिदेव की आराधना करिए और सरसों के तेल से कम से कम चौबीस बार हवन कर दीजिए, या हनुमान चालीसा पढ़ करके हनुमान जी की बीज मंत्रों से हवन कर सकते देखेंगे आपकी परेशानियां दूर होंगी और आप उत्तरोत्तर आगे बढ़ेंगे। दूसरी बात के ध्यान रखना है कि अगर किसी व्यक्ति को कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसा हुआ है तो शनि के मंत्रों का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। हेल्थ वेल्थ को लेकर के आप परेशान हैं तो शनि के मंत्रों का जप करना आपके लिए काफ़ी अच्छा। तो छोटी छोटी उपाय है, अगर इसको करते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।